थाना बहाद छेतर के अंतर गते गाउं रगुनात पुरा में पश्यों से फसल रखवाली के लिए खेद की मेड पर लकड़ी गाणने कुले कर विवाद हो गया जिसमें दवंग पक्ष के लोगों ने गाली गलौस कर दी विरोध कन्य पर वरत की उपर लाठी डंडों से हमला बोल दिया जिससे ब्रध गंभीर रूप से घायल हो गया शिकायत पर पुलिस ने मेडिकल करा कर जाच शुरू कर दी है जानकारी के अनुसार किसान लाला राम पुत्र बद्री प्रसाद उम्र करिब 75 वर्ष निवासी गाउं रगुनात पुरा थाना वहा का आरूप है कि अबिवार की सुभा वह अपने खेत की मेड पर पश्यों से फसल रखवाली के लिए लकड़ी गाड़ रहा था तभी गाउं की दबंग हीमराज एवं तुला राम लाठी डंडे लेकर आ गए और गाली गलोज करते हुए पेड़ पर लकड़ी गानने से मना करने लगे इसी परिजनों को आता देख आरूपी मौके से भाग गए खून से लहू लुहान ब्रत को परिजन ठाने लेकर पहुचे और शिकायत की जिस्तर पुलिस ने ततकाल ब्रत को इलाज के लिए मैडिकल हेतू समुदाय स्वास्तिक केंद्र वहां में भर्ति कराया जहांची किस्तकं द्वारा घायल ब्रत का इलाज किया गया वहीं परिजनों की शिकायत पर पुलिस मामले की जाच कर रही है मैंने पर लकडिया गाड़े रहा हूं बाजराम की बगल गंजनी की वास में दो यमिने डंडा लटिया दाइस वहां ठीता मुटा होगा कितने लोग थे वे बाग बेटा दुए और तो बेए जनी पनी असी थे यहां क्या नाम हांगा सुला रही हमराज तुलाराम रही हमराज दो